हेलो बच्चों, आइए आज हम बहुपद पाठ में पढ़ेंगे कि बहुपद के तीन शून्यकों और गुणांकों में संबंध कैसे स्थापित किया जाता है और सत्यापित भी करेंगे। हम जानते हैं कि यदि अल्फ़ा बीटा गामा त्रिघात बहुपद ए एक्स की घात तीन प्लस बी एक्स की घात दो plus c x plus d के शून्यक हों तो alpha plus beta plus gamma बराबर होते हैं माइनस बी बटा ए के। Alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha बराबर होते हैं सी बटा ए के तथा अल्फ़ा बीटा गामा बराबर होते हैं माइनस डी बटा ए के। आइए हम यहाँ इस पर आधारित कुछ प्रश्न हल करना सीखते हैं। प्रश्नावली 2.4। प्रश्न पहला, सत्यापित कीजिए कि निम्न त्रिघात बहुपदों के साथ दी गई संख्याएं उसकी शून्यक हैं। प्रत्येक स्थिति में शून्यकों और गुणांकों के बीच के संबंध को भी सत्यापित कीजिए। तो प्रश्न है दो एक्स की घात तीन प्लस एक्स की घात दो माइनस पाँच एक्स प्लस दो और संख्याएं दी हैं एक बटा दो, एक और माइनस दो। माना कि बहुपद p of x बराबर है दो एक्स की घात तीन प्लस एक्स की घात दो माइनस पाँच एक्स प्लस दो, इसलिए p एक बटा दो कितना हो जाएगा? हम बहुपद का मान जब एक बटा दो हो तो x के स्थान पे एक बटा दो रख करके उसको हल करेंगे तो हमें क्या मिलेगा? दो गुना एक बटा दो की घात तीन प्लस एक बटा दो की घात दो माइनस पाँच बटा दो प्लस दो। इसको देखिए, इसको हल करने पर दो गुना दो गुना दो गुना दो कितना हो गया? आठ प्लस एक बटा चार माइनस पाँच बटा दो प्लस दो। यहाँ दो से आठ कैंसिल हो जाएगा, हमें मिलेगा एक बटा चार प्लस एक बटा चार माइनस पाँच बटा दो प्लस दो। इन दोनों को हल करिए, क्या मिलेगा? एक प्लस एक हो गया दो, दो बटे चार माइनस पाँच बटा दो प्लस दो। इसको भी हम हल करके निकालेंगे तो हमें मिलेगा एक बटा दो माइनस पाँच बटा दो प्लस दो। अब दो और एक बटा दो कितना हो गया? पाँच बटा दो। तो हमें यहाँ देखिए पाँच बटा दो माइनस पाँच बटा दो कितना हो जाएगा? शून्य। इसलिए एक बटा दो पी ऑफ़ एक्स का शून्यक है। अब पी ऑफ़ एक देख लेते हैं। दो गुना एक की घात तीन प्लस एक की घात दो माइनस पाँच प्लस दो, ये हो जाएगा दो प्लस एक माइनस पाँच प्लस दो। ये दो और एक तीन, तीन और दो पाँच, पाँच में से पाँच घटाएंगे तो हमें शून्य मिलेगा, इसलिए एक पी एक्स का शून्यक है। अब हम पी माइनस दो चेक कर लेते हैं। जहाँ x है वहाँ माइनस दो रखेंगे, क्या मिलेगा? दो गुना माइनस दो की घात तीन प्लस माइनस दो की घात दो माइनस पाँच गुना माइनस दो प्लस दो, ये हो जाएगा दो गुना माइनस आठ प्लस माइनस दो गुना माइनस दो, ये हो गया प्लस चार, माइनस पाँच गुना माइनस दो दस और ये दो, तो ये हुआ माइनस सोलह और ये चार दस और दो सोलह, माइनस सोलह और प्लस सोलह कट हो गया, इसलिए माइनस दो पी एक्स का शून्यक है। अब माना अल्फ़ा एक बटा दो है, बीटा एक और गामा माइनस दो, इनका जोड़ देख लेते हैं। Alpha plus beta plus gamma कितना हुआ? एक बटा दो प्लस एक प्लस माइनस दो, ये आया आपका एक बटा दो प्लस एक माइनस दो। इसको हल करने पर हम पाएंगे एक प्लस दो माइनस चार, जो बराबर होगा तीन माइनस चार बटा दो के, जिसको हम लिख पाएंगे माइनस एक बटा दो। अब देखिए बच्चों, ये हमें आया माइनस एक बटा दो। ध्यान से देखिए, ये बराबर होगा माइनस एक्स की घात दो का गुणांक बटा एक्स की घात तीन के गुणांक के बराबर। समझ में आया? अब देखिए alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha कितना हो जाएगा? एक बटा दो गुना एक, एक गुना माइनस दो प्लस माइनस दो गुना एक बटा दो, ये हुआ एक बटा दो माइनस दो माइनस एक, ये दो और माइनस टू, दो और दो कट जाएगा, हमें मिलेगा माइनस एक। तो एक बटा दो माइनस तीन कितना हो गया? यहाँ इसमें एक बटा दो माइनस तीन, ये हो जाएगा एक माइनस छः बटा दो, जो बराबर होगा माइनस पाँच बटा दो के। ये देखिए, माइनस पाँच बटा दो, जो x के गुणांक बटा x की घात तीन के गुणांक के बराबर है। अब हम देखते हैं अल्फ़ा बीटा गामा। ये होगा एक बटा दो गुना एक गुना माइनस दो। इसमें देखिए एक बटा दो गुना एक गुना माइनस दो, दो से दो कट गया और हमें मिला माइनस एक, जो माइनस अचर पद बटा x की घात तीन के गुणांक के बराबर है। इस प्रकार हमने शून्यकों और गुणांकों के बीच में संबंध स्थापित किया। अब दूसरा प्रश्न देखते हैं। X की घात तीन माइनस चार एक्स की घात दो प्लस पाँच एक्स माइनस दो और संख्याएं हैं दो एक एक। माना पी एक्स बराबर है x की घात तीन माइनस चार एक्स की घात दो प्लस पाँच एक्स माइनस दो के, इसलिए पी दो कितना हो जाएगा? दो की घात तीन माइनस चार दो की घात दो प्लस पाँच गुना दो माइनस दो के। दो की घात तीन होता है आठ के बराबर, माइनस चार गुना दो की घात दो कितना हो गया? सोलह, और पाँच गुना दो दस माइनस दो। इस प्रकार हमारे पास आठ और दस कितना हुआ? अठारह, और माइनस सोलह और माइनस दो कितना हुआ? माइनस अठारह। इस प्रकार हमें p of दो शून्य हो गया, इसलिए दो p of x का शून्यक है। अब p of एक देख लेते हैं। एक की घात तीन माइनस चार एक की घात दो प्लस पाँच गुना एक माइनस दो, ये हो जाएगा एक माइनस चार प्लस पाँच माइनस दो के। एक और पाँच जोड़ लेते हैं छः, माइनस चार और माइनस दो छः, छः माइनस छः ज़ीरो हो गया, इसलिए एक p of x का शून्यक है। इस प्रकार दो एक और एक p of x के शून्यक हैं। अब माना अल्फा को दो, बीटा एक और गामा भी एक, इनका जोड़ क्या होगा? दो प्लस एक प्लस एक चार। जो आप देखिए माइनस बी बटा ए मतलब माइनस ऑफ माइनस चार बटा एक के बराबर है, जो माइनस एक्स की घात दो का गुणांक बटा एक्स की घात तीन के गुणांक के बराबर है। अब alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha देखते हैं। ये हो जाएगा दो गुना एक प्लस एक गुना एक प्लस एक गुना दो, ये हो गया दो प्लस एक प्लस दो, जो बराबर है पाँच के, जिसको हम लिख सकते हैं पाँच बटा एक या x का गुणांक बटा x की घात तीन के गुणांक के बराबर।
अब हम अल्फ़ा बीटा गामा देखते हैं, दो गुना एक गुना एक जो बराबर होता है दो के, जिसको हम लिख सकते हैं माइनस दो माइनस दो बटा एक के, जो माइनस अचर पद बटा एक्स की घात तीन का गुणांक के बराबर है। इस प्रकार शून्य को और गुणांकों के बीच के संबंध को हमने सत्यापित किया। अब हम अगला प्रश्न देखते हैं, बहुत ही रोचक है। एक त्रिघात बहुपद प्राप्त कीजिए जिसके शून्यकों का योग दो शून्यकों को एक साथ लेकर उनके गुणनफलों का योग तथा तीनों शून्यकों के गुणनफल क्रमशः दो माइनस सात माइनस चौदह हों। माना कि हमारे पास बहुपद p of x बराबर है ए एक्स की घात तीन प्लस बी एक्स की घात दो plus c x plus d एक त्रिघात बहुपद है जहां अल्फा बीटा गामा बहुपद के शून्यांक हैं। तो हमें क्या दिया है बच्चों? हमें दिया हुआ है कि alpha plus beta plus gamma दो के बराबर है, यहाँ देखिए, और alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha minus सात के बराबर है और गुणनफल अल्फा बीटा गामा का माइनस चौदह है। और हम पहले से ही क्या जानते हैं, alpha plus beta plus gamma बराबर होता है माइनस एक्स की घात दो का गुणांक बटा एक्स की घात तीन का गुणांक, और alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha बराबर होता है एक्स का गुणांक बटा एक्स की घात तीन का गुणांक। अल्फा बीटा गामा बराबर होता है माइनस अचर पद बटा एक्स की घात तीन का गुणांक। इसलिए alpha plus beta plus gamma बराबर होगा माइनस एक्स स्क्वायर का गुणांक बटा एक्स की घात तीन का गुणांक, जिसको हम लिख पाएंगे माइनस बी बटा ए, जो यहाँ पे दिया है दो बटा एक। आगे देखते हैं, alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha, x का गुणांक बटा एक्स की घात तीन का गुणांक, जिसको हम लिखते हैं सी बटा ए, या हम लिख पाएंगे माइनस सात बटा एक। अल्फा बीटा गामा बराबर होता है माइनस अचर पद बटा एक्स की घात तीन के गुणांक के बराबर, जिसको हम लिखते हैं माइनस डी बटा ए या माइनस चौदह बटा एक। तुलना करने पर हम पाते हैं कि ए का मान आता है एक, बी का आता है माइनस दो और सी का आता है माइनस सेवन और डी का आता है चौदह। अतः त्रिघात बहुपद पी ऑफ एक्स बराबर होगा ए एक्स की घात तीन प्लस बी एक्स की घात दो plus c x plus d. अर्थात आप देखिए ए का मान हमने यहाँ पे क्या रखा, एक, और b का मान हमने यहाँ क्या रखा? माइनस दो। और c का मान हमने क्या रखा? माइनस सात। और d का मान रखा चौदह। इस प्रकार हमारे पास बहुपद क्या प्राप्त हुआ? X की घात तीन माइनस दो एक्स की घात दो माइनस सात एक्स प्लस चौदह। समझ में आया बच्चों? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। प्रश्न तीन, यदि बहुपद x की घात तीन माइनस तीन एक्स की घात दो प्लस एक्स प्लस वन के शून्यक a माइनस बी, ए और a प्लस बी हों तो a और b ज्ञात कीजिए। हम जानते हैं कि मूलों का योगफल कितना होता है? माइनस एक्स की घात दो का गुणांक बटा एक्स की घात तीन का गुणांक। इसलिए अब इनको हम अगर जोड़ते हैं तो क्या मिलेगा? A minus B plus A plus A plus B. तो minus B plus B cancel हो गया, a plus A plus A कितना हो गया? तीन ए, जो बराबर होगा माइनस बी बटा ए के। तो ये हुआ माइनस माइनस तीन बटा एक के। इसका मतलब तीन ए तीन के बराबर है तो ए बराबर हुआ एक के। मूलों का गुणनफल क्या होता है? माइनस अचर पद बटा एक्स की घात तीन के गुणांक के बराबर। अब यहाँ पे देखिए ए माइनस बी गुना ए गुना ए प्लस बी, इसको हम हल करते हैं। ए के स्थान पे हमने रखा एक, तो ये हो जाएगा एक माइनस बी गुना एक गुना ए प्लस बी, ये बराबर होगा माइनस एक के। इधर ध्यान से देखिए, हमने ए माइनस बी और ए प्लस बी का हमने इसको हल किया। क्या फॉर्मूला है? हम इसको लिख पाएंगे ए माइनस बी और ए प्लस बी को हम लिख पाते हैं इस फॉर्मूले से, एक माइनस बी गुना ए प्लस बी का क्या लिखा? माइनस एक। इसका मतलब एक माइनस बी की घात दो बराबर होगी माइनस एक के। इसका मतलब क्या हुआ? हम माइनस बी की घात दो बराबर है माइनस एक, उधर एक ले जाएंगे तो ये हो जाएगा माइनस एक। इसका मतलब माइनस बी की घात दो बराबर हुआ माइनस दो के। माइनस माइनस दोनों तरफ कट होकर के प्लस हो जाएगा। इसका मतलब b का मान आएगा प्लस माइनस वर्गमूल दो।
इस प्रकार a का मान आएगा एक और b का मान आएगा प्लस माइनस वर्गमूल दो। समझ में आया बच्चों? चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न चार, यदि बहुपद x की घात चार माइनस छः एक्स की घात तीन माइनस छब्बीस एक्स की घात दो प्लस एक सौ अड़तीस एक्स माइनस पैंतीस के दो शून्यक दो प्लस माइनस वर्गमूल तीन हो तो अन्य शून्यक ज्ञात कीजिए। माना बहुपद p of x बराबर है x की घात चार माइनस छः एक्स की घात तीन माइनस छब्बीस एक्स की घात दो प्लस एक सौ अड़तीस एक्स माइनस पैंतीस, ये दिया है। और हमें क्या दिया है? दो प्लस वर्गमूल तीन और दो माइनस वर्गमूल तीन बहुपद के दो शून्यक हैं। अब बच्चों हम जानते हैं x माइनस अल्फा और x माइनस बीटा दो गुणनफल होंगे अगर हमें शून्यक दिए हों अल्फा और बीटा, इसलिए हम इसको लिख पाएंगे x माइनस दो माइनस वर्गमूल तीन और x माइनस दो प्लस वर्गमूल तीन बहुपद px के दो शून्यक हैं। इसलिए अब देखिए इसको हम क्या लिख पाएंगे, x माइनस दो का वर्गमूल का घात दो माइनस वर्गमूल तीन की घात दो। इसको हल करते हैं, ये हो जाएगा x का घात दो प्लस चार माइनस चार एक्स माइनस तीन। अब ध्यान से देखिए, x की घात दो माइनस चार एक्स प्लस एक मिला हमें, ठीक है। इसका गुणनखंड प्राप्त करके हमें x की घात दो माइनस चार एक्स प्लस वन बहुपद px का गुणनखंड है, क्योंकि हमने इसको उपयोग करके इसको हल किया। अब देखिए हम आगे इसको कैसे भाग देते हैं x की घात दो माइनस चार एक्स प्लस एक से। बच्चों यहाँ पे हमारे पास है x की घात दो और हमें क्या चाहिए, x की घात चार। तो हम किससे गुणा करेंगे, x की घात दो को हम किससे गुणा करें जो हमें x की घात चार आ जाए, ठीक, x की घात दो से। तो हमने x की घात दो से इसको गुणा किया। अब ध्यान से देखो, x की घात चार आया माइनस चार एक्स की घात दो गुना x, तो कितना हो गया, माइनस चार एक्स घात तीन। फिर हमने x की घात दो को एक से गुणा किया तो हमें मिला x की घात दो। अब सारे साइन अगर बदल जाएंगे घटाने पर तो ये तो कैंसिल हो गया, हमें क्या मिला, माइनस छः एक्स की घात तीन प्लस चार एक्स घात तीन, जो हमें देगा माइनस दो एक्स घात तीन। माइनस छब्बीस और माइनस एक कितना हुआ? माइनस सत्ताईस एक्स घात दो प्लस एक सौ अड़तीस एक्स ऊपर से आ गया। अब ध्यान दीजिए हमें क्या चाहिए? माइनस दो एक्स घात तीन और हमारे पास क्या है यहाँ पे? एक्स घात दो। तो हम इसको किससे गुणा करें जो हमें माइनस दो एक्स घात तीन प्राप्त हो? किससे करेंगे बच्चों? सोचिए। बिल्कुल ठीक, हम करेंगे माइनस दो एक्स से। देखिए इसकी घात एक है तो दो प्लस एक तीन आ गया और माइनस दो आ गया, तो हमने माइनस दो एक्स से गुणा किया। एक्स की घात दो माइनस चार एक्स प्लस एक को हम किससे गुणा कर रहे हैं? माइनस दो एक्स से। देखिए माइनस दो एक्स की घात तीन माइनस दो माइनस चार क्या हो गया? प्लस आठ एक्स की घात दो माइनस दो एक्स, तो हमें ये प्राप्त हुआ। अब हमने इनके साइन चेंज कर दिए। अब देखिए ये कैंसिल हो गया, माइनस दो एक्स की घात तीन प्लस दो एक्स की घात तीन माइनस सत्ताईस और माइनस आठ कितना होता है? माइनस पैंतीस एक्स की घात दो, एक सौ अड़तीस प्लस दो एक्स कितना हुआ? एक सौ चालीस एक्स और माइनस पैंतीस हमें ऊपर से मिल गया। अब हमें चाहिए क्या? माइनस पैंतीस एक्स की घात दो और हमारे पास क्या है? एक्स की घात दो। एक्स की घात दो को किससे गुणा करें जो हमें माइनस पैंतीस एक्स की घात दो प्राप्त हो? किससे करेंगे? सरल है, माइनस पैंतीस से। अब देखिए माइनस पैंतीस से इसको हमें गुणा करना है, क्या मिलेगा? माइनस पैंतीस एक्स की घात दो माइनस चार गुना माइनस पैंतीस कितना हुआ? एक सौ चालीस। और माइनस पैंतीस को एक से किया तो हमें मिला माइनस पैंतीस। अब ध्यान से देखिए बच्चों, साइन सारे बदल गए और ये माइनस पैंतीस एक्स की घात दो माइनस पैंतीस एक्स की घात दो, साइन चेंज हो गया इसलिए ये कट हो गया। एक सौ चालीस एक्स माइनस एक सौ चालीस एक्स भी कट हो गया, माइनस पैंतीस और प्लस पैंतीस भी कट हो गया, तो हमें शेषफल क्या मिला? शून्य। इसका मतलब हमने जो दिया हुआ बहुपद है उसको हमने इससे भाग दिया, किससे? एक्स की घात दो माइनस चार एक्स प्लस एक, जो कहाँ से मिला था हमें? जो हमें दो शून्य दे रखे थे उसकी मदद से हमने भाग किया तो हमारे पास एक और बहुपद आ गया। क्या आया? एक्स की घात दो माइनस दो एक्स माइनस पैंतीस। अब इसका हम गुणनफल करके दो आ, हम शून्य और निकालेंगे। क्यों? क्योंकि इसकी घात दो है तो हमें दो शून्य और मिलेंगे। आइए देखते कैसे करेंगे। यहाँ देखिए पी एक्स बराबर हमें ये दिया हुआ था बहुपद, हमने उसको इससे भाग दिया था x की घात दो माइनस चार एक्स प्लस एक से, तो हमें क्या मिला था x की घात दो माइनस दो एक्स माइनस पैंतीस। अब आप देखिए इसका हमें गुणनफल करना है x की घात दो माइनस दो एक्स माइनस पैंतीस। इसका मतलब हमें पैंतीस के ऐसे दो संख्याएं प्राप्त करनी है जिसको हम माइनस दो लिख सकते हैं। तो क्या हम माइनस सात एक्स प्लस पाँच एक्स ले लें? माइनस सात एक्स प्लस पाँच एक्स से माइनस दो एक्स मिलेगा। अब इन दोनों में से क्या कॉमन है बच्चों? एक्स। एक्स कॉमन है तो एक्स माइनस सात मिला। और अगली दोनों में क्या कॉमन है टर्म्स में? पाँच कॉमन है, तो हमें मिला x minus सात। इस प्रकार हमें x minus सात और x plus पाँच दो गुणनफल मिले। अब देखिए ये हमें प्राप्त हुआ, ये हमारे पास पहले था, तो x की घात दो माइनस चार एक्स प्लस एक गुना x plus पाँच गुना x minus सात। अन्य शून्यक प्राप्त करने के लिए या तो हम x plus पाँच को शून्य के बराबर रखेंगे या x minus सात को शून्य के बराबर रखेंगे। तो हमें क्या प्राप्त होगा? X plus पाँच बराबर शून्य, मतलब x का मान होगा माइनस पाँच और ऐसे ही x का मान होगा सात। X का मान माइनस पाँच और सात। इस प्रकार अन्य शून्य क्या हुए? X बराबर माइनस पाँच और x बराबर सात है। अगला प्रश्न करते हैं। यदि बहुपद x की घात चार माइनस छः एक्स की घात तीन प्लस सोलह एक्स की घात दो माइनस पच्चीस एक्स प्लस दस को एक अन्य बहुपद x की घात दो माइनस दो एक्स प्लस के से भाग दिया जाए और शेषफल x प्लस ए आता हो तो k और a का मान ज्ञात करना है। ठीक है, तो हमारे पास क्या क्या दिया हुआ है बच्चों? भाजक है x की घात दो माइनस दो एक्स प्लस के और भाज्य भी हमें दे रखा है बहुपद के रूप में x की घात चार माइनस छः एक्स की घात तीन प्लस सोलह एक्स की घात दो माइनस पच्चीस एक्स प्लस दस। शेषफल क्या है? X plus ए।
हम ये भी जानते हैं कि भाज्य बराबर होता है भाजक गुना भागफल प्लस शेषफल के, इसलिए हम इसको लिख पाएंगे x घात चार माइनस छः एक्स घात तीन प्लस सोलह एक्स घात दो माइनस पच्चीस एक्स प्लस दस को हम लिख पाएंगे x की घात दो माइनस दो एक्स प्लस के गुना भागफल प्लस शेषफल। शेषफल क्या है? X plus ए। हल करने पर हम देखिए x की घात दो माइनस दो एक्स प्लस के से हम हल करेंगे। हमें क्या चाहिए? हमें प्राप्त होना चाहिए x की घात चार। तो हम x की घात दो को किससे गुणा करेंगे जो हमें x की घात चार प्राप्त हो? हाँ बिल्कुल ठीक, x की घात दो से। तो x की घात दो से हम अगर गुणा करते हैं हमें क्या मिलता है? X की घात चार माइनस दो एक्स की घात तीन प्लस के एक्स की घात दो। अब हम इनके साइन बदल देते हैं। देखिए ये कट हो गया, x की घात चार माइनस एक्स की घात चार माइनस छः एक्स की घात तीन प्लस दो एक्स की घात तीन माइनस छः प्लस दो कितना आया? माइनस चार। साइन बड़े संख्या का आएगा तो माइनस चार एक्स की घात तीन, यहाँ बचा सोलह एक्स की घात दो माइनस के एक्स की घात दो। तो हम इसको ऐसे लिख पाएंगे सोलह माइनस के एक्स की घात दो माइनस छब्बीस एक्स यहाँ से आ गया। अब ध्यान दीजिए, हमें चाहिए माइनस चार एक्स की घात तीन और हमारे पास है एक्स की घात दो। तो एक्स की घात दो को हम किससे गुणा करें जो हमें माइनस चार एक्स की घात तीन आ जाए। हम करेंगे एक्स की घात दो को माइनस चार एक्स से, तो हमें मिलेगा माइनस चार एक्स की घात तीन प्लस माइनस चार एक्स गुना माइनस दो एक्स कितना हो गया? प्लस आठ एक्स की घात दो माइनस चार एक्स को के से किया तो क्या आया? माइनस चार के एक्स। अब ध्यान दीजिए, अगर हम साइन बदलते हैं तो ये हमारा कैंसिल हो गया। अब इसमें देखिए x की घात दो, x की घात दो और यहाँ पे क्या है हमारे पास? सोलह माइनस के माइनस आठ, ठीक है। सोलह माइनस आठ कितना हुआ? आठ माइनस के गुना एक्स की घात दो, ठीक है। माइनस यहाँ पे क्या आया? माइनस छब्बीस माइनस चार के और कॉमन क्या है हमारे पास? एक्स प्लस आगे हमें क्या मिला? दस माइनस ए। अब ध्यान दीजिए, हमारे पास एक्स की घात दो है और हमें क्या चाहिए? आठ माइनस के गुना एक्स की घात दो। तो हम किससे गुणा करेंगे? आठ माइनस के से। अब देखिए हमारे पास आठ माइनस के एक्स की घात दो माइनस आठ प्लस के को गुणा किया माइनस दो एक्स से, तो हमें क्या मिला? माइनस सोलह माइनस दो के गुना एक्स प्लस आगे के गुना आठ माइनस के, तो ये हो गया आठ के माइनस के की घात दो। अब ध्यान से देखिए, क्या ये दोनों कैंसिल हो रहे हैं? बिल्कुल। इसमें देखिए माइनस छब्बीस माइनस चार के, यहाँ पे है माइनस माइनस हो गया हमारा प्लस, तो ये कितना हो जाएगा? प्लस सोलह माइनस माइनस ये हो गया प्लस दो के और एक्स आ गया। अगर हम इसमें साइन बदलेंगे तो माइनस छब्बीस और प्लस सोलह कितना आया? माइनस दस प्लस दो के, माइनस माइनस प्लस हो गया, प्लस दो के गुना एक्स प्लस यहाँ पे क्या बचा? दस माइनस ए माइनस आठ माइनस माइनस साइन चेंज हुआ तो माइनस माइनस प्लस हो गया। तो हमें ये दो मान प्राप्त हुए, माइनस दस प्लस दो के गुना एक्स प्लस दस माइनस ए माइनस आठ के प्लस के की घात दो। अब हम इनको हल करके हमें ए और के का मान निकालना है। देखिए कैसे करते हैं। हमारे पास तुलना करने पर क्या प्राप्त होगा? माइनस दस प्लस दो के बराबर शून्य, जिसको हम लिख पाएंगे दो के बराबर दस या के बराबर पाँच। और दूसरी हमारे पास क्या आया था? दस माइनस ए माइनस आठ के प्लस के की घात दो बराबर शून्य। अब यहाँ पे हम के का मान रख देंगे, दस माइनस ए माइनस आठ के की जगह आठ गुना पाँच प्लस पाँच की घात दो बराबर शून्य। इसको हल करेंगे तो हमें ए का मान आ जाएगा दस माइनस ए माइनस आठ पंजे चालीस प्लस पाँच इंटू पाँच हो गया पच्चीस, तो ये हो गया दस और पच्चीस हुआ पैंतीस माइनस चालीस माइनस ए बराबर शून्य। ये हो जाएगा माइनस पाँच माइनस ए बराबर शून्य। पाँच को हम दूसरी तरफ ले जाते हैं तो हमें क्या प्राप्त होगा, माइनस ए बराबर पाँच या ए का मान हुआ माइनस पाँच। तो हमें ए का मान प्राप्त हुआ माइनस पाँच और के का पाँच। तो बच्चों हमने देखा के का मान आया पाँच और ए का मान आया माइनस पाँच। बड़ा ही रोचक प्रश्न था, है ना। चलिए अब गृह कार्य के लिए कुछ प्रश्न ले लेते हैं। पहला प्रश्न, जांच कीजिए कि त्रिघात बहुपद पी एक्स बराबर है तीन एक्स की घात तीन माइनस पाँच एक्स की घात दो माइनस ग्यारह एक्स माइनस तीन के शून्यक तीन माइनस एक और माइनस एक बटा तीन है। इसके पश्चात शून्यकों तथा गुणांकों के बीच के संबंध की सत्यता की जांच कीजिए। दूसरा प्रश्न है, ए और बी के मान तथा साथ ही दिए हुए बहुपद के शून्यक ज्ञात कीजिए। अगला प्रश्न है प्रश्न तीन, ए और बी के किन मानों के लिए q of x बराबर x की घात तीन प्लस दो एक्स की घात दो प्लस ए के शून्यक बहुपद p of x बराबर x की घात पाँच माइनस एक्स की घात चार माइनस चार एक्स की घात तीन प्लस तीन एक्स की घात दो प्लस तीन एक्स प्लस बी के भी शून्यक होंगे। P of x के कौन से शून्यक q of x के शून्यक नहीं है, ये भी आपको बताना है। आइए सारांश देख लेते हैं। हमने सीखा कि यदि अल्फा बीटा गामा त्रिघात बहुपद ए एक्स की घात तीन प्लस बी एक्स की घात दो plus C x plus D के शून्यक हों तो alpha plus beta plus gamma बराबर होते हैं माइनस बी बटा ए के। Alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha बराबर होते हैं सी बटा ए के तथा अल्फा बीटा गामा बराबर होते हैं माइनस डी बटा ए के। हमने बहुपद के शून्यकों और गुणांकों के बीच सत्यता की जांच करनी भी सीखी और काफ़ी सारे प्रश्न भी हल किए। आशा करती हूँ आपको समझ में आए होंगे। धन्यवाद।